नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक आम आदमी के कानूनी अधिकारों के बारे में। वो अधिकार जिनके बारे में देश के हर नागरिक को पता होना चाहिए और ये अधिकार हमारे देश के संविधान द्वारा भारत के प्रत्येक नागरिक को प्रदान किए गए हैं। कई सारे लोग पूछते हैं कि हमारे साथ पुलिस वालों ने ये गलत कर दिया, ज्यादती कर दी, तो हम क्या करें। एक बात समझ लीजिए, जब आपको अपने अधिकारों का पता होगा तो कोई भी सरकारी कर्मचारी हो, चाहे वो पुलिस विभाग से हो या किसी भी सरकारी विभाग से हो, आपके साथ गलत नहीं कर पाएगा, आपके अधिकारों का हनन नहीं कर पाएगा। हमारे अधिकारों का हनन तभी होता है जब हमें अपने अधिकारों के बारे में नहीं पता होता है। अगर आपको अपने अधिकारों का पता है और आप अपनी जगह बिल्कुल ठीक हैं तो आपका कॉन्फिडेंस ही अलग होगा, आपके बात करने का अंदाजा ही अलग होगा, जिससे सामने वाले को अंदाजा हो जाएगा कि इसके साथ टाल मटोल करना ठीक नहीं रहेगा। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में कानूनी अधिकारों के साथ-साथ उन कानूनों के बारे में भी जानेंगे, बात करेंगे जिनका हमें रोजमर्रा की जिंदगी में, डेली लाइफ में पालन करना होता है। शराब पीकर ड्राइविंग करना कानूनी अपराध है। अगर आपके 100 एम एल ब्लड में 30 मिलीग्राम से ज़्यादा अल्कोहल पाया जाता है तो पुलिस आपको बिना किसी वारंट के उसी समय गिरफ्तार कर सकती है। इसका प्रोविजन मोटर व्हीकल एक्ट 1988 के सेक्शन 185 और सेक्शन 202 में किया गया है। किसी भी महिला को शाम को 6 बजे के बाद और सुबह 6 बजे से पहले गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। इसका प्रोविजन सीआरपीसी के सेक्शन 46 में किया गया है। पुलिस अफसर आपकी एफआईआर लिखने से मना नहीं कर सकते। अगर ऐसा करते पाया जाता है तो भारतीय दंड संहिता के सेक्शन 166 ए के तहत उस अफसर को 6 महीने से 1 साल तक की सजा हो सकती है। कोई भी होटल, चाहे वो 5 स्टार ही क्यों ना हो, आपको निःशुल्क पानी पीने और वॉशरूम यूज करने से नहीं रोक सकता। इसका प्रोविजन इंडियन सराइज एक्ट 1887 में किया गया है। आईपीसी के सेक्शन 498 के तहत अगर कोई भी शादीशुदा व्यक्ति किसी अविवाहित लड़की या विधवा महिला के साथ उसकी सहमति से शारीरिक संबंध बनाता है तो वो अपराध की श्रेणी में नहीं आता है। अगर दो वयस्क लड़का और लड़कियां अपनी मर्जी से लिव इन रिलेशनशिप में रहना चाहते हैं तो ये गैर कानूनी नहीं है। इन दोनों से पैदा होने वाली संतान भी गैर कानूनी नहीं होती और संतान को अपने पिता की संपत्ति में हक भी मिलता है। ये provision protection of women from domestic violence act 2005 में किया गया है। आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि एक पुलिस ऑफिसर हमेशा ड्यूटी पर होता है, फिर चाहे उसने यूनिफॉर्म पहनी हो या नहीं पहनी हो। पुलिस अफसर से अगर कोई पीड़ित शिकायत करता है तो वो ये नहीं कह सकता कि उसकी ड्यूटी खत्म हो गई है, और इसका प्रोविजन पुलिस एक्ट 1861 में किया गया है। कोई भी कंपनी एक प्रेग्नेंट लेडी को, फीमेल को नौकरी से नहीं निकाल सकती। ऐसा करने पर मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 1961 के तहत अधिकतम 3 साल की सजा का प्रावधान है। अगर आपने किसी प्रकार के टैक्स का उल्लंघन किया है तो कर वसूली अधिकारी आपको गिरफ्तार करने का अधिकार रखता है, लेकिन गिरफ्तार करने से पहले वो आपको एक नोटिस भेजेगा और केवल टैक्स कमिश्नर को ये डिसाइड करने का अधिकार है कि आपको कितनी देर हिरासत में रखना है। इसका प्रोविजन इनकम टैक्स एक्ट 1961 में किया गया है।
दोस्तों, तलाक को लेकर बहुत सारे लोगों के प्रश्न रहते हैं। मोटी मोटी बातें यहाँ बता देता हूँ उसके बारे में, डिटेल में बाद में एक वीडियो में बताऊंगा। हिंदू मैरिज एक्ट के तहत पति या पत्नी में से कोई भी कोर्ट में तलाक के लिए अर्जी दे सकता है। व्यभिचार यानी शादी से बाहर शारीरिक संबंध बनाना, शारीरिक या मानसिक प्रताड़न, इम्पोटेंसी, बिना बताए छोड़कर चले जाना, हिंदू धर्म छोड़कर कोई और धर्म अपना लेना, पागलपन, कोढ़ जैसी किसी लाइलाज बीमारी का होना, वैराग्य धारण कर लेना और लगातार सात साल तक लापता होने के आधार पर भी तलाक की अर्जी दाखिल की जा सकती है। इसका प्रोविजन हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के सेक्शन 13 में किया गया है। मोटर व्हीकल एक्ट के सेक्शन एक सौ उनतीस के तहत वाहन चालकों को हेलमेट लगाना अनिवार्य है। सेक्शन 128 के तहत बाइक या टू व्हीलर पर केवल दो व्यक्तियों को बैठने का प्रावधान है, लेकिन ट्रैफिक पुलिस द्वारा गाड़ी की चाबी निकालना या की निकाल लेना बिल्कुल गैर कानूनी है। इसके लिए आप चाहें तो उस कांस्टेबल या अधिकारी या पुलिसकर्मी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी कर सकते हैं। ये सब प्रोविजन मोटर व्हीकल एक्ट में किए गए हैं। सीआरपीसी 1973 में प्रोविजन किए गए हैं कि किसी भी महिला को केवल महिला पुलिस कर्मियों द्वारा ही गिरफ्तार किया जा सकता है। पुरुष पुलिस कर्मियों को महिला को छूने या गिरफ्तार करने का अधिकार नहीं है और शाम के छह बजे से लेकर सुबह छह बजे के बीच महिला पुलिस स्टेशन जाने से मना कर सकती है। केवल गंभीर अपराध के मामले में, वो भी जब जब मजिस्ट्रेट के लिखित ऑर्डर हों, आदेश हों, उसके बाद एक पुरुष पुलिसकर्मी महिला को गिरफ्तार कर सकता है। बहुत सारे लोग नहीं जानते, लेकिन गैस कनेक्शन लेने के साथ ही आपको 40 लाख रुपए का एक्सीडेंटल बीमा मिलता है और अगर खाना बनाते समय आपका सिलेंडर फट जाता है तो आप जान और माल की भरपाई के लिए 40 लाख रुपए तक की सहायता राशि के हकदार होते हैं। दोस्तों, त्योहारों पर गिफ्ट्स का लेना देना आम बात होती है, लेकिन अगर आप किसी त्योहार के मौके पर किसी कंपनी से कोई गिफ्ट लेते हैं तो ये रिश्वत की श्रेणी में आता है और इस जुर्म के लिए आपको फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 2010 के तहत सजा भी हो सकती है। अगर आपकी गाड़ी का या आपका मोटर व्हीकल एक्ट के तहत चालान काट दिया जाता है तो फिर दोबारा उसी अपराध के लिए उस दिन दोबारा से उसका चालान नहीं काटा जा सकता। ये provision motor vehicle amendment act 2016 में किया गया है। लीगल मेट्रोलॉजी एक्ट के तहत कोई भी दुकानदार किसी भी प्रोडक्ट पर लिखी अधिकतम खुदरा मूल्य या एमआरपी से ज़्यादा पैसे नहीं मांग सकता, लेकिन उपभोक्ता या कस्टमर एमआरपी से कम प्राइस पर किसी उत्पाद को, किसी प्रोडक्ट को खरीदने के लिए मोल भाव कर सकता है। अगर आपको अपने ऑफिस से सैलरी नहीं मिल रही तो आप लिमिटेशन एक्ट 1963 के तहत उसके खिलाफ तीन साल के अंदर कभी भी रिपोर्ट दर्ज कर सकते हैं, कंप्लेंट कर सकते हैं। तीन साल के बाद अगर आप कंप्लेंट करेंगे तो उसका कोई फायदा नहीं मिलेगा आपको। भारतीय दंड संहिता के सेक्शन 294 के तहत यदि आप पब्लिक प्लेसेस पर किसी भी प्रकार की अश्लील गतिविधि करते हैं या ऐसी किसी गतिविधि में संलिप्त पाए जाते हैं तो आपको तीन महीने तक की कैद हो सकती है।
लेकिन अश्लील गतिविधि की कोई क्लियर डेफिनेशन हमारे कानून में नहीं है, इसलिए इस कानून को पुलिस अपनी मन मर्जी से चलाती है और इसका दुरुपयोग भी दबा के करती है। Hindu adoption and maintenance act 1956 के तहत यदि आप हिंदू हैं और आपके पास आपका पुत्र है, पोता है या परपोता है तो आप किसी दूसरे लड़के को गोद नहीं ले सकते हैं। इसके साथ ही गोद लेने वाला व्यक्ति और गोद लिए जाने वाले बच्चे के बीच कम से कम 21 साल का अंतर होना जरूरी है। अगर आप दिल्ली में रेंट के घर में रहते हैं तो आपका मकान मालिक आपको बिना नोटिस दिए नहीं निकाल सकता, जबरदस्ती जबरदस्ती आपसे मकान खाली नहीं करवा सकता। इसका provision the Delhi rent control act 1958 के सेक्शन 14 में किया गया है। तो दोस्तों, ये थे कुछ कानूनी अधिकार जो हमारी डेली लाइफ से जुड़े हुए हैं। कानून तो बहुत सारे हैं, लेकिन ये मुख्यतः ऐसे कानून हैं जिनकी जानकारी हर किसी को होनी चाहिए, क्योंकि आपको अगर अपने अधिकारों का ही नहीं पता होगा तो आपका हर जगह शोषण होगा। और जैसा कि मैं हर बार बोलता आया हूँ, नॉलेज इज पावर। समय समय पर आपको इस यूट्यूब चैनल पर भारत के कानून से संबंधित जानकारियां सरल भाषा में मिलती रहेंगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि जानकारी कैसी लगी। नमस्कार।